नमस्कार, नमस्ते, राधे राधे साथियों। मोस्ट इंपॉर्टेंट और आयोग प्रिय टॉपिक भारतीय दर्शन हम लोग इस क्लास में करने वाले हैं। कोई भी परीक्षा हो, आपसे एक न एक सवाल यहाँ से जरूर पूछ लिया जाता है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। काफ़ी आसान तरीके से और ट्रिक्स के माध्यम से बताने का प्रयास करूँगा। षड दर्शन, जैसा कि नाम से ही जाहिर है, इसमें छह दर्शन शामिल हैं। ये दर्शन वेदों को मान्यता प्रदान करते हैं, इसीलिए इनको आस्तिक दर्शन भी कहा जाता है। हम सभी जानते हैं वेद जो हैं वो अपौरुषेय हैं। अपौरुषेय मतलब इनकी रचना किसी पुरुष ने नहीं की, अपितु स्वयं भगवान ने की है, वेद व्यास जी ने की है। और जो चीज़ भगवान से जुड़ी होती है वो क्या आस्तिक के तहत आती है, इसलिए इनको आस्तिक दर्शन भी कहा जाता है। तो इन छह में कौन कौन से छह हैं, इनको याद रखना है। पहला है सांख्य दर्शन। कुछ याद रहे या ना रहे, लेकिन दर्शन का नाम और उनके प्रतिपादक ऋषि, इनको जरूर याद रखिएगा। तो ये प्राचीनतम दर्शन, पहला सवाल तो यही पूछ लिया जाता है कि प्राचीनतम दर्शन कौन सा है, तो सांख्य दर्शन। प्रतिपादक महर्षि कपिल। महर्षि की आपसे वर्तनी ro aro में पूछी जा सकती है। दोस्तों, वर्तनी को सही करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि जो भी पढ़ा करें एकदम शब्द पे पूरा ध्यान केंद्रित होना चाहिए, किस तरह से कौन सी मात्रा लगी है, कैसे इसको लिखा गया है, तब जो है धीरे धीरे वर्तनी शुद्ध होने लगेगी। ये सांख्य दर्शन क्या कहता है, मानव जीवन प्रकृति की शक्तियों से संचालित होता है। मतलब कुछ ऐसी शक्तियां विद्यमान हैं जो आदमी को नियंत्रित करती हैं कि क्या करे क्या ना करे, ये सब जो है शक्तियों से संचालित होता है। दूसरा है वैशेषिक दर्शन। सृष्टि का निर्माण जो है अणु से हुआ है, ऐसा इस दर्शन में माना जाता है। इसीलिए इस दर्शन को भारतीय परमाणु सिद्धांत का जनक कहा जाता है। इसके प्रतिपादक उलूक कणाद थे, जिन्होंने वैशेषिक सूत्र की रचना भी की। तीसरा दर्शन योग। योग मतलब चित्त और मन की वृत्तियों का निरोध। निरोध मतलब खात्मा, समाप्ति। मन ही दोस्तों लोगों को भटकाता है और उनसे तमाम कृत्य करवाकर उनके दुखों का कारण बनता है। तो इस दर्शन में मन पर ही नियंत्रण करने का प्रयास किया गया है। उसके लिए कुछ विधियां बताई गई हैं, उनमें से एक है अष्टांग योग सिद्धांत। इसका मत, इसका जो उद्देश्य है वो मन पर नियंत्रण करना।
आठ ऐसे आधार हैं, जैसा कि नाम से ही जाहिर है, अष्टांग। आठ आधार हैं जिनको अपनाकर मन पर नियंत्रण किया जा सकता है। यम, नियम, ध्यान साधना, ध्यान धारणा। देखिए आपस में भाई भाई लग रहे हैं, यम और नियम, फिर ध्यान और धारणा भी, आसन और प्राणायाम भी। दोस्तों आसन करते हैं, उसके बाद प्राणायाम भी लोग करते हैं, वही अनुलोम विलोम। फिर दोस्तों प्राणायाम जब अपनी उन्नत स्थिति को प्राप्त कर लेता है तो उसको कहते हैं समाधि। लंबे समय तक बिना हिले डुले प्राण वायु को सूक्ष्म करके हमारे ऋषि जब बैठ जाते हैं तो उसको कहते हैं समाधि। और अंत में है प्रत्याहार। तो आपसे सीधे पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा अष्टांग योग में, अष्टांग योग सिद्धांत में शामिल नहीं है। तो आपको भ्रमित करने के लिए कुछ ना कुछ दिया रहेगा, ये आठ जरूर याद कर लीजिएगा। प्रत्याहार का मतलब होता है जो इंद्रियां हैं, आँख, कान, नाक, जीवा, ये इंद्रियां जो हैं विषयों की ओर, विषयों की ओर से इनको मोड़ लिया जाए। जैसे आपको लगा कि हमको ये चीज़ खानी चाहिए तो तुरंत विवेक के माध्यम से अपनी जीभ को कंट्रोल करिए, उसको मोड़ लीजिए। या फिर आपके अंदर जिज्ञासा पैदा हुई कि ये अमुक चीज़ जो है वो बहुत सुंदर है, मुझे इसे पाना चाहिए, तो तुरंत ही अपनी आँख को अपने अंदर की ओर मोड़ो। तो ऐसा दोस्तों अष्टांग योग के माध्यम से ही संभव है, और उसमें भी प्रत्याहार के माध्यम से। और जो ऋषि हैं दोस्तों, प्रतिपादक जो हैं वो महर्षि पतंजलि हैं, जिन्होंने महाभाष्य की रचना की दोस्तों। और ये वही ऋषि हैं जिन्होंने पुष्यमित्र शुंग के अश्वमेध यज्ञ में पुरोहित के रूप में कार्य किया था, और इसकी जानकारी अयोध्या अभिलेख से मिलती है। आपसे ये प्रश्न भी पूछ लिया जाता है। और जो पतंजलि हैं दोस्तों, इन्होंने अपने ही दर्शन में कहा है कि दीर्घकाल नैरंतर्य सत्कार सेवितो दृढ़ भूमि, लंबे समय तक, दीर्घकाल तक, निरंतर निरंतरता के साथ, सत्कार के साथ, आदर के साथ यदि हम कोई भी कार्य करते हैं, वो चाहे योग हो, चाहे पढ़ाई हो, चाहे जो भी हो, दृढ़ भूमि तैयार हो जाती है। फिर उस पर उसको जो है चीज़ें जल्दी डिगाती नहीं हैं। पूर्व मीमांसा, ये वेदों को या फिर कर्मकांड या फिर अनुष्ठानों को महत्व देता है। पूर्व मीमांसा प्रतिपादक जैमिनी। वेद हमारे दर्शन में एकदम जमीन से जुड़े हुए हैं, तो जैमिनी को जमीन से जोड़ के देखिएगा तो आप भूलेंगे नहीं। पूर्व मीमांसा, इसको अपूर्व का सिद्धांत भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे पहले ऐसा माना जाता है कि मनुष्य से भी पहले, सबसे पहले एक अदृश्य शक्ति है जो सब कुछ चला रही है, मतलब ईश्वर। तो इसीलिए इसको कहा जाता है अपूर्व का सिद्धांत।
अगला है उत्तर मीमांसा। पूर्व के बाद उत्तर आता है दोस्तों, जैसे हम लोग वैदिक काल पढ़ते हैं फिर उत्तर वैदिक काल, मतलब वैदिक के बाद उत्तर, बाद वाला उत्तर हो जाता है, तो उत्तर मीमांसा। वेदांत अथवा उपनिषदों पर बल। वेदांत आप लोग जानते ही हैं, वेदों का अंतिम रूप जो दार्शनिक पहलू होता है वेदों का, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। इसके प्रतिपादक उत्तर दोस्तों बाद की बात होती, बाद का मतलब बादरायण, बादरायण, तो इसके प्रतिपादक बादरायण हैं, याद रखिएगा। न्याय की बात करें दोस्तों, न्याय दर्शन ये तार्किक चिंतन की बात करता है, भावनाओं से परे। प्रतिपादक इसके गौतम हैं, गौतम हैं, इनको अक्ष, अक्षपाद भी कहा जाता है। इन्होंने न्याय सूत्र की रचना की थी। अंत में निष्कर्ष ये निकलता है कि ये जो सभी ऊपर के हम लोगों ने जो दर्शन देखे हैं वो कहीं ना कहीं वेदों का सार हैं, वेदों से मैच करते हैं, इसीलिए इनको आस्तिक दर्शन कहा जाता है। ये हमने पहले भी समझा है। अब कुछ और महत्वपूर्ण दर्शन हैं जिनको हम देख लेते हैं, जो पूछ लिए जाते हैं। ज़्यादा डेप्थ में जाने की आवश्यकता नहीं क्योंकि कन्फ्यूजन भर के है इसमें। नव्य न्याय दर्शन केवल और केवल जान लीजिए कि प्रतिपादक कौन है, गंगेश और उदयन। ये हर्यक वंश वाले उदयन नहीं है, याद रखिएगा। इन्होंने कुसुमांजलि की रचना की, कुसुमांजलि याद रखिएगा, उदयन ने इसकी रचना की। चार्वाक या फिर लोकायत दर्शन भौतिकतावादी दर्शन है। इसका सर्वोच्च मूल्य क्या है दोस्तों? काम। काम मतलब कामना, किसी भी चीज को भोग लेने की प्रवृत्ति ही कामना कहलाती है। कोई चीज दिखी तो हमको मिल जाए, ये कामना। हम ये जो चार्वाक दर्शन को जो लोग मानते हैं वो ये बात नहीं सोचते कि इसका फल क्या होगा, पाप होगा कि पुण्य होगा, नहीं, उन्हें भोगना है तो भोगना है। तो ये सांसारिक सुखों को महत्व देता है। हम लोग इसको इथिक्स में भी पढ़ते हैं। प्रतिपादक इसके चार्वाक हैं और चार्वाक ने ही कहा था यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमनम कुतः। मतलब जब तक जियो सुख के साथ जियो, ऋण लेके घी पियो। ये देह जो है वो भस्म की तरह है, दोबारा जन्म नहीं मिलेगा, इस तरह का इसका अर्थ है। आजीवक संप्रदाय दोस्तों नियतिवादी है। नियतिवादी मतलब नियति के अनुसार जो भी हो रहा है उसमें किसी की कोई भूमिका नहीं, वो पहले से तय है, तो चाहे जो करें, तो सब कुछ पूर्व से निर्धारित है, ऐसा इन लोगों का मानना है। कर्म का महत्व नहीं है, जो मनाया खा लिया, जो मनाया पहन लिया, मतलब कुछ भी कर लिया। ये नहीं मानते कि इसमें मेरी तनिक भी भूमिका है। इनका मानना है कि ये सब पहले से निर्धारित है, वो सब हो रहा है, हम तो एक निमित्त मात्र हैं, एक माध्यम हैं। प्रतिपादक इसके मक्खली गोसाल।
आपको फिर बता दूं, कुछ और याद रहे या ना रहे, प्रतिपादक जरूर याद रखिएगा और दर्शन याद रखिएगा। अद्वैतवाद, यहाँ से कंफ्यूजन और बढ़ जाता है। शंकराचार्य, इनको प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता है। हम लोग बौद्ध और जैन जब पढ़े थे तो देखा था कि शंकराचार्य ने इस चीज़ को देखा कि बौद्ध और जैन धर्म जो है वो लोगों को ज़्यादा आकर्षित कर रहा है, तो इन्होंने अपने जो ब्राह्मण धर्म है उसमें कुछ सुधार कर लिए, वहाँ से कुछ चीज़ें एक्सेप्ट कर ली। कहाँ से? बौद्ध और जैन से। तो इसीलिए इनको बौद्ध, प्रच्छन्न बौद्ध, छिपा हुआ बौद्ध कहा जाता है। और इन्होंने फिर से ब्राह्मण धर्म को जो है उसके पैरेलल किया, उससे ऊपर खड़ा कर दिया। और इन्होंने चार मठों की स्थापना की, चार धामों की स्थापना की जो चारों दिशाओं में है। तो इन्होंने कहा था ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, ब्रह्म को जानकर ही मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती, क्योंकि ब्रह्म ही सत्य है, बाकी जगत झूठा है, जो भी है सब झूठा है, केवल और केवल ब्रह्म ही सत्य है। एक तरह से ये मूर्ति पूजा से हट के बात कर रहे थे, लगभग लगभग बौद्ध की तरह बात कर रहे थे, बौद्ध धर्म की तरह, तो इसीलिए इनको प्रच्छन्न बौद्ध कहा गया। विशिष्ट अद्वैतवाद या फिर विशिष्टाद्वैतवाद, ये जो है अद्वैतवाद की प्रतिक्रिया में आया। एक प्रश्न आपसे ऐसे ही पूछ लिया जाएगा कि ऐसा कौन सा दर्शन है जो अद्वैतवाद, शंकराचार्य के अद्वैतवाद की प्रतिक्रिया के रूप में सामने आया, तो विशिष्ट अद्वैतवाद। प्रतिपादक कौन है, किसके द्वारा दिया गया? रामानुजाचार्य। इसमें जगत को मिथ्या के बजाय सत्य कहा गया। इन्होंने जगत को झूठा नहीं सत्य कहा। भक्ति को जो है मोक्ष का साधन कहा, भक्ति के माध्यम से मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। मोक्ष मतलब कर्म के बंधन से मुक्त हो जाना, सुख दुख से परे हो जाना। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। शुद्ध अद्वैतवाद, शुद्ध अद्वैतवाद ईश्वर और आत्मा एक है, ऐसा इस दर्शन का मानना है। ईश्वर और आत्मा जब एक है तो मतलब शुद्ध, अद्वैत मतलब कोई दूसरा नहीं। तो नाम में ही जाहिर है कि आत्मा और ईश्वर की बात हो रही है, और जब एक की बात हो रही तो शुद्ध तो होगा ही होगा। तो इस तरह से इसको याद रखिएगा। प्रतिपादन किसने किया? वल्लभाचार्य ने। बनारस में इनका जन्म हुआ था। पुष्टि मार्ग के अनुयायी थे या फिर श्री संप्रदाय भी इन्हीं से संबंधित है। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि वल्लभाचार्य का संबंध किससे है, श्री संप्रदाय से या फिर तीन अन्य विकल्प दिए रहेंगे, तो भ्रमित मत होइएगा। द्वैतवाद, आत्मा और ब्रह्म के बीच अंतर है। द्वैत मतलब दो हैं, आत्मा और ब्रह्म अलग अलग हैं। प्रतिपादन किसने किया था? माधवाचार्य ने। माधव को आप लोग जानते ही हैं, माधव किसका पर्यायवाची होता है? भगवान विष्णु का। विष्णु अकेले नहीं है, उनके साथ में लक्ष्मी भी हैं और विष्णु भी हैं, तो ये दो लोग हैं, तो द्वैतवाद ऐसे याद रखिएगा। माधवाचार्य मतलब द्वैतवाद।
द्वैत, अद्वैत या फिर द्वैताद्वैतवाद, एक ही समय पर मनुष्य ईश्वर से भिन्न और अभिन्न दोनों है। प्रतिपादक कौन है इसके? निम्बार्क। ये सनक संप्रदाय से संबंधित थे। अचिंत्य भेद अभेद, ये दोस्तों द्वैतवाद और विशिष्ट अद्वैतवाद का एकीकरण है। प्रतिपादक इसके चैतन्य महाप्रभु थे। ठीक है, अचिंत्य में भी चाह है और चैतन्य में भी चाह है, ऐसे जोड़ के याद कर लीजिएगा। कुछ अन्य फैक्ट दोस्तों, सवर क्या है? जैन धर्म में एक अवस्था है। सवर, निर्जरा और मोक्ष तीनों जैन धर्म की अवस्थाएं हैं। सवर क्या होता है दोस्तों? कर्म का प्रवाह जब जीव की ओर रुक जाए, आप लोग जानते ही हैं कर्म ही सभी दुखों का कारण है, ऐसा जैन धर्म का भी मानना है और बौद्ध धर्म का भी मानना है। इच्छाएं ही दुखों का कारण है, तो उसका जब प्रवाह रुक जाएगा तो उस स्थिति को कहा जाता है सबर। रुकेगा कैसे? ध्यान, साधना, तप इत्यादि के आधार पर ये स्थिति प्राप्त हो जाएगी सबर। निर्जरा दोस्तों, निर्जरा मतलब जरा दिया जाएगा, जला दिया जाएगा, ऐसे सोचिएगा। मौजूद कर्म भी नष्ट हो जाएं, व्यक्ति के अंदर जो कर्म विद्यमान है, नए तो आना बंद होगा क्योंकि उसने सबर की स्थिति को प्राप्त कर लिया है। कहते नहीं कि सबर करो, तो वैसे ही इसको सोचिएगा। निर्जरा मौजूदा कर्म भी नष्ट हो जाएं और मोक्ष जीव में कर्म का अवशेष भी ना रहे। जैसे नष्ट होने के बाद कुछ अवशेष रह जाते ना, हड्डी गुड्डी, वो भी ना रहे तो उसको कहते हैं मोक्ष। तो इस तरह से दोस्तों हमने भारतीय दर्शनों को समझने का प्रयास किया और जो लोग यूपी स्पेशल के लिए इंतज़ार कर रहे हैं एकदम निश्चिंत रहें, आज ही चीज़ें आपको उपलब्ध करा दूंगा और आज ही आपको जो करंट अफेयर्स है वो भी आपको उपलब्ध करा दूंगा। तो जिन लोगों को चीज़ें अच्छी लगी हों, जो नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें, क्योंकि चैनल सस्पेंड चल रहा है, आप लोगों की सहायता की सख्त आवश्यकता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ाई में व्यस्त रहिए। बहुत ही संवेदनशील समय चल रहा है। धन्यवाद।